एसल ग्रूप के चेर्में डॉक्टर सुभाष चंद्रा हरियान से राजे सबाचुनाव जीत गए हैं डॉक्टर सुभाष चंद्रा ने निर्दली उमीद्वार के तौर पर चुनाव रड़ा था डॉक्टर सुभाष चंद्रा ने आरके आनंद को हराया और क्यानन को कॉंग्रेस और आइनल्डी का समर्थन मिला हुआ था और ना कोई बढ़के मारता है हरियाना से राज्य सभा के लिए चुने गए बीजेपी उम्मीदबार और केंद्रिक रामिन विकास मंत्री चौधरी विरेंद्र सिंग ने वोट का गणित समझाया कल हमने फैसला किया था कि मुझे 40 वोट मिलेंगी और सुभाज चंद्रा जी को 12 वोट मिलेंगी फस्ट प्रेफरेंस वो योंकियों आई हैं और तीन वोट उनको और मिली हैं बारा और तीन पंद्रा और जो हमारी ट्रांसफर होई वो 39 वोट हो गई थी चंद्रा जी को और इस प्रकार से उनकी 29 होगी तो ये इस तरह की फिकर्ज है डॉक्टर सुभाज चंद्रा की जीत पर हर्याना के हिसार में जश्न का माहौल है डॉक्टर सुभाज चंद्रा के समर्थकों ने मिठाई बाटी और पटाखे भी फोडे डॉक्टर सुभाज चंद्रा ने जीत के बाद हर्याना के सभी 90 विधाय को और बीजेपी का शुक्रियादा किया अलांकि मैं एक इंडिपेंडन्ट प्रत्यास्थी के रूप में मैंने चुनाव लड़ा जिसको भारतिये जन्ता पार्टी ने अपने पहले प्रत्यास्थी के अतरिक जितने मत होंगे वो देने का बादा किया उनकी समर्थन मुझे मिला परन्तु और वो उसके लिए मैं उनका भार पहले भी प्रगट कर चुका हूँ आज फिर भारतिये जन्ता पार्टी का तहे दिल से धिर्दय की गहराईयों से उनका भार्दिक धन्यवाद करता हूँ डॉक्टर सुभाष चंद्रा के पिता नंद किशोर गोईंका ने जीत पर खुशी जताई है सुभाष चंद्रा की जीत हुई है उसके लिए सारे इसार वाष्चियों का बहुत बहुत आवारी हूँ और उन सब का बहुत बहुत तन्यवाद करता हूँ यूँके उनकी सब इसार के लोगों की इसार प्रिस्टिक के लोगों की यही बावना थी कि सुभाष चंद्रा आगे जाए राजे सभा की निर्दली सीट पर डॉक्टर सुभाश चंद्रा की जीत पर हर्यान के मंत्री अनिलविज ने खुशी जताई और कहा कि राजे सभा चुनाव के लिए आरक आनंद को समर्थन देने वाले कॉंग्रेस और आयनल्डी का गट जोड ही बेमेल था कांग्रेस के विधायक उसके लिए कहीं भी सेहमत नहीं थी लेकिन किसी बाहरी और अंदरूरी दुबाओं के कारण ये फैंसला कराया गया जिसको कांग्रेस के विधायकों ने रिजेक्ट कर दी मध्यप्रदेश सरकार में संसिदेकारे मंत्री नरुतम मिश्रा ने डॉक्तर सुबाश चंद्रा को जीत पर बथाई दी बहुमों की प्रतबा के धनी है मानिशुवास सिर्वाजी एक मुसल उद्योग पती है एक समाज से भी है ओजस्वी वक्ता और तेजस्वी व्यक्तित्यों के धनी भी वो है राजसवा के लिए एक विचारक, एक चिंतक, एक संगठक, एक ओध्योग एक व्यक्ति ऐसा मिला है जो सरवांगी ने सोच रखता है हम अपने सब्दों में जिसे हर्फन मौला भी कह सकते हैं साथ राज्यों की 27 राज्यसवा सीटों के लिए शनिवार को हुए चुनाओं में 11 बीजेपी, 7 समाजवादी पार्टी, 6 कॉंग्रेस और बीएसपी के दो मीदवारों ने जीत हासिल की मौजूदा चरण की 57 राज्यसवा सीटों में 30 पर उमीदवार पहले ही निर्विरोज चुने जा चुके थे राज्यस्थान की सभी 4 सीटों पर बीजेपी ने बाजिमारी है मैं यूपी में 11 में से 7 सीटों पर समाजवादी पार्टी ने कबज़ा जमाया उत्राखंड की अकेली सीट पर कॉंग्रेस का दावसा फल रहा जबकि मद्यप्रदेश की 3 में से 2 पर बीजेपी ने जीत दर्श की और जारखंड की दोनों सीटे बीजेपी के खाते में गई भारत का सबसे भरोसे मन चैनल Z-News दर्श को के भरोसे पर एक बार फेर खरा उतरा है जेएन्यू में देश विरोधी नारू का वीडियो सबसे पहले Z-News ने दिखाया था देश विरोधी नारू का वीडियो सिर्फ Z-News के पास है वीडियो पर सवाल उठने के बाद दिले पुलिस ने देश विरोधी नारेबाजी का वीडियो जाच के लिए दिली में CBI की Central Forensic Science Laboratory में भेजा था जांच के दौरान वीडियो से ही साबित हुआ है जांच में लैब ने पाया कि फुटेज से किसी तरह की कोई छेड़ चार नहीं की गई थी दिली पुलिस की Special Tell ने Z News से वो RAW फुटेज मंगा कर उसे CBI की CFSL लैब में भेजा था और उस लैब ने इस बात की पुष्टी कर दी है कि Z News पर जो खबर दिखाई गई थी उसमें किसी तरह की कोई छेड़ चार नहीं की गई थी इस बात की जानकारी Special Tell के आला अधिकारियों ने हमें दी है कि जो रिपोर्ट आई है उसके मताबिक जो भी RAW फुटेज था उसमें किसी तरह की कोई छेड़ चार नहीं की गई है यानि Z News ने जो खबर दिखाई थी वो एकदम सही थी और इसकी पुष्टी CFSL की रिपोर्ट कर रही है BJP राश्य कारेकारणी के बाद मोधी कैबिनेट में बड़ा फेर बदल हो सकता है सूत्रों के मुताबिक मंत्री मंडल फेर बदल में उत्तर प्रदेश, उत्राखन और पंजाब से मंत्रियों की संख्या बढ़ाय जाने की संभाव ना है तो कुछ मंत्रियों को कैबिनेट से हटा अगर संगठन में भेजा जा सकता है सूत्रों के मुताबिक के इंद्रे मंत्री मंडल में बदलाव 27 जून को राश्परती प्रणा मुखर जी के विदेश दोरे से बाप्षी के फौरण बाद मुमकिन है कॉंग्रेस से बगावत कर बीजेपी में शामिल हुए विजेब भुगुणा को राश्य कारकारणी में शामिल कर लिया गया है इलाबाद में आज से बीजेपी की राश्य कारकारणी की बैठक शुरू हो रही है दो दिन तक चलने वाली इस बैठेक में तीन प्रस्ताओं पारित किये जा सकते हैं। बैठेक में पिछले दो साल में पार्टी की कामकाज की समिक्षा के अलावा आने वाले विधानसवा चुनाओं को लेकर एजंडा तै किया जाएगा। यूपी में विधानसवा चुनाओं से पहले हो रही कारेकार्णी में पार्टी का मेंन फोकस यूपी में चुनाओी रणनीती पर होगा। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी सोमवार को कारेकार्णी को सम्बोधित करेंगे। नागरी गुडियन मंत्राले ने हवायातरा के लिए नियोमे में कुछ बदलाब किये हैं। प्रधान इदेशाले ने IDBI बैंक का कर्ज ना चुकाने के मामले में शराब कारोबारी विजय मालिया और उनके एक कंपनी की 1411 करोड रुपे की संपत्ति कुर्ग की है। मालिय के स्थाई रूप से कुर्ग संपत्तियों में 34 करोड रुपे की बैंक जमा, बैंकों की 9000 करोड रुपे चुकाय बिना विजय मालिया ब्रिटेन में रह रहे हैं। जमो कश्मीर में हिजबूर मुजाहिदीन के आतंक्यों का एक नया वीडियो सामने आया है। वीडियो पाकिस्तान के कब जिवारे कश्मीर में शूट किया गया है। वीडियो में भारत में घुस्पैट के लिए तैयार नकाप पूश आतंक्यों से बाचीत रिकॉर्ड की गई है एक नकाप पूश आतंक्यों से उनके संगठन, स्कॉर्ड और उनके टार्गेट के बारे में सवाल जवाब कर रहा है हाला कि ये हिच्बुन का प्रोपगेंड़ वीडियो भी हो सकता है देहरादून से पती का जमदिन मनाने आए एक महिला को दिली के जनपत सेच शिफ्स आगर रेस्टरॉंट से बाहर निकाल दिया गया महिला का कहना है कि वो पती और बेटे के साथ दोपैर दो बजे कुछ गरीब बच्चों को इस रेस्टरॉंट में खाना खिलाने लाई थी लेकिन उन्हें बाहर निकाल दिया गया त्योंकि इन बच्चों के कपड़े मैले हैं इसके बाद इस महिला ने उन बच्चों को दूसरे किस रेस्टरॉंट में खाना खिलाया और उसके बाद शिवसागर रेस्टरॉंट के बाहर धरने पर बैट गई शिवसागर रेस्टरॉंट की पियारों ने सुनाली पर ही आरोप मन दिया सुनाली ने आज फिर शिवसागर रेस्टरॉंट में आकर गरी बच्चों को खाना खिलाने की बात कही है अमेरिका की हूस्टन होबी एरपोर्ट के पास एक छोटे विमान के क्रैश का सिसिटी विडियो सामने आया है प्लेन अचारग पार्किंग में खड़ी एक कार पर गिर गया दुरगटना में महिला पाइलेट 46 वर्ज की डाना ग्रे उसके 52 वर्ज के पती टोनी और 27 वर्ज का जैरी मारे गए हासे से पहले हूस्टन होबी एरपोर्ट को ट्रैफिक कंच्रोलर और पाइलेट डाना ग्रे के बीच बाचीत की रिकॉर्डिंग एर ट्रैफिक कंच्रोल ने जारी की है जिसमें एर ट्राफिक कंच्रोलर ने डाना ग्रे से दो बार कहा मैं प्लेन को उपर ले जाए और फिर लैंड कराने की कोशिश करें जिस पर डाना ग्रे ने कहा कि मैं फिर लैंड कराने की कोशिश करती हूँ ट्राफिक कंच्रोलर ने कहा ठीक है लेकिन डाना ग्रेल पे इनको कंच्रोल नहीं कर सकी और पेन हॉस्टन हॉबी एरपोर्ट के पास पार्किंग में खड़ी कार पर गिर गया गुश्रात के वडोंदरा में बेसुबान पर बरबरता का एक शर्मनाक वीडियो सामने आया है दो लड़कों ने एक कुट्टे को पहले रस्तियों में बाढ़ा और बाइक के पीछे बाढ़ कर फिर दो किलो मीटर तक हसीटे रहे सोशल मीडिया पर ये वीडियो बारल होने के बाद फोलिस ने दोनों आरोफियों को गिरफतार कर लिया है आयनिमल्स के साथ कुरूल्टी हो रही है तो जे लौज है एक्जिस्टिंग लौज है वो एक्दम वीक है डर नहीं है लोगों में तो ये चीज है कि हम सरकार मिनिस्ट्री से कहना जाते हैं कि आप कुछ सक्त जैसे यूमिन के लिए वैसे इनके लिए कुछ बेजुमानों के लिए सक्त से सक्त कानून बनाया जाए 1965 में शुरू हुए कोयमबटूर जू में पहली बार 21 फिमल क्रोकोडाइल का जन हुआ है जू के अडिशनल डारेक्टर ने बताया कि 30 डिग्री तापमान पर मगरमच के अंडों को रखने पर फिमल क्रोकोडाइल के जन के संभावना ज्यादा होती है और ऐसा ही करने से 21 फ झाल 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 झाल